है यह लो फ्रेंड्स वेल्कम टू अतुल्य कोचिंग जैसा कि हम सब को पता है कि स्कूल कोरोना के वजह से भी बंद है लेकिन यह भी पता है कि बंद अब नहीं रहना चाहिए और यह भी पता है यदि खुलता है तो कंट्रोल कैसे होगा तो इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ग्रीम हंत्राले ने आदेश जारी किया है कि स्कूल को खोल जाएगा और यह खुलने का जो डेट रखा गया है यह 21 सितंबर 21 सितंबर से आंसिक तोर पर इसकोर खुलेंगे यह चलिए इसमें डिटेल्स रिपोर्ट इसका देख लेते हैं कोरोना से सब डर हुआ है चाहिए एस्टुडेंट हो चाहिए वो टीचर हो चाहिए अविवाबाक हो सबको यह पता है कि यह संक्रमन बहुत बुड़ी तरह से फैला हुआ है और बात करें हम आजकल की तो कोरोना का रफ्तार अभी बहुत देश बढ़ रहा है तो ऐसे स्थिती में इस्कूल का खुलना बहुत ही चतावनी भड़ा हुआ बहुत ही रिस्क भड़ा हुआ है और इसमें हमें बिल्कुल सयम रहते हुए काम करना पड़ेगा आए देखते हैं केंद्री स्वास्त एबंपडिवार कल्यान मंत्राले ने इस्कूलों कोसल एस ऑपी जारी कि है ग्रीमंत्राले ने 21 सितंबर से स्कूलों और उपरोग स्रेण के उच सिक्षन संस्थानों को खोलने के अनुमति दी है एसोपी में कहा गया है कि स्कूल कॉलेजों कोशल संस्थानों को खोलने से पुर्व उन्हें अच्छी तरह से स्रेटाइज करना हो होगा हालांकि या स्वेचिक होगा यानी छात्रों के उपर होगा कि वह स्कूल जाना चाहते हैं या नहीं जिन इसकूलों या संस्थानों में क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए थे उन्हें पूरी तरह से संक्रमन रहित करना होगा कक्षाओं में कुरसियां छाफीट की दू यह दिखिए जो भी डिरेक्शन दिया गया है यह बहुत ज़री है चुकि अभी काफी रफ्तार्म कोरोना फैल रहा है पूरी देश में चात्र स्वेचा से जाएंगे स्कूल देखिए यहां पर यह भी कंडिशन लगा गया है कि जिन चात्र को लगेगा हमें स्कूल जाना ह है वह जा सकते हैं मर ऐसा कुछ निकांपलसर नहीं कि सब इसकूल को सब इसकूल जाना ही पड़ेगा चात्र अपनी स्वेचा सी स्कूल जाएंगे इसकूलों में 21 सितंबर के बाद सिर्फ नवी से बार्मी के छात्रों को सिक्षक से सलाह लेने के लिए स्वेच्छा से जान कारिमिकों को जाने की मना ही है अब उसके बाद देखे नेक्स जो प्रिकॉसन लेना हमें इसकूल से ही ऑनलाइन कक्षाएं इसकूलों में सिक्षक वहीं से ऑनलाइन कक्षाएं शुरू कर सकेंगे इस दोरान यदि कुछ छात्र चाहें तो वहां बैटकर भी पढ़ सकते है स्वेच्षा से पढ़ने के इच्छुक छात्रों को सिक्षक अलग अलग टाइम स्लाट दे सकते हैं हलांकि छात्रों सिक्षकों के बीच नोटबुक पैन पैंसिल आदी की सेरिंग नहीं की जाएगी देखे कितना खयाल रखा गया है कि यह जो सेरिंग का कुछ भी है जैसे इससे आप समझ सकते हैं कि कि इस हद तक चक्का जाम कर रखा है कि यह पहली बार इसा हो रहा है सुनने मार रहा है कि स्कूल में प्रार्थना नहीं क्या जाएगा नहीं होगा कितनी बड़ी बात हो गई है कि पूरी इतिवसरे मुझे सब्सक्राइबslाइबले नहीं होगा उकी इतना ही नहीं होगा कि शुकार engagements जो बिल्कुल चांसन होता है वो गार्थना हो या जहां पर भी हो सकता है उसके सब्सक्राइब कि पूरा-पूरा ध्यान रखा गिया अब उच्छी बात जो गाइडलाइन साया है यह काफी एक्षिएवल है बहुत अच्छा है और इस तरह ज़्यादी हम करते इस तरह बधर इस तुडेंट्स या फिस टीचर इस पर अमर करते हैं तो पाफी कुछ कंट्रोल हो जाया मुझ स्कूल जाएंगे और उनको लगेगा कि बिना प्रार्तना कैसा खो रहा तो उनको तो मुझे ने सब्सक्राइब के माद प्रार्तना ना हो आप कोई खेलकुत का कारत करम ना हो बच्चे आपस में मिले नहीं और सब बिल्कुल अपने एक दूसरे से अलग था लग रहें तो बच्चों को ऐसे भी वहां बोरिंग फिल होगा कि उसके बार इसकूल कॉलेज़ों में swimming pool आदी भी बन रहेंगे हैं मतलब यह समझीए कि बच्चे के वल जाएंगे इसकूल और टीचर से दूरी बनाएंगे बच्चे अपने आप से बच्चों में अपने आप दोड़ी बनाएंगे और कुछ सेरिंग ने कर पाएंगे यह सब सारी बंदिस हो गई यह सब कुछ मनाई हो गया ऐसा कुछ नहीं कर सकते बच्चे टीचर कुछ बच्चों को देने सकते ना नोटबुक दे सकते ना पैन दे सकते ना ले सकते बिलकुल इतने दूरी बनाएक रखना है कितना बिलकुल अलग रहेगा वेवस्था यह कोरोना ने हर तरह से वेवस्था को डगमगा दिया और अभी कुछ कहने सकते आने वाली दिन सब इसक्षन संस्थानों को हैल्प लाइन नंबर और स्थानिय स्वास्त अधिकारियों के नंबर भी प्रदर्शित करने होंगे देखो यह भी जोड़ी है आप जितने स्थान संस्थान है कोचिंग इस्टिटूट है इसकूल है तो वहां देखो आज-पास पहले क्या होता कि कि परसानी होती है तो पहरे तो वहाँ पर इस स्कूल में या इंस्ट्यूट में नंबर जोगा बिल्कुल सामने डिस्प्लेट रहेगा कि अकी लोकल जो स्वास्त अधिकारी है उसका नंबर और और उसके बाद सेंट्रल नंबर है या स्टेट नंबर है वह भी नंबर रहेगा उस पर तो यह जोड़ी है कि जो भी हल्क लाइन नंबर है वहाँ पर सामने डिस्प्लेट हो ताकि कोई भी परसानी आने पर तुरत कोंटक्ट किया जाए स्वास्त अधिकारी से या डॉक्टर तक संब्सक्राइब रहेगा वह 24-30 डिगरी ही रखना होगा उससे कम करने पर दिखकत हो सकती है और कुछ कोरुणा के लेकर कि जो भी डर बना हुआ उसमें कुछ खादरा पैदा हो सकता इसलिए टेमपरेशर जो है 24-30 रखना होगा और उस वाद रूम में क्या है और रू अब हो सके यह फोन में होना चाहिए अब देखो आरुक से तो जो भी बच्ची स्कूल जाएंगे या जो भी टीचर स्कूल जाएंगे तो सब के पास यह आरुक से तो उनके एप में होना अनिवारी है थूकने पर सक्त पाबंदी होगी यह अब कितने लोग कंट्रोल करके सब्सक्राइंगे थूकने पर सक्त पाबंदी होगी कंटेन्मेंट जोन के बाहर स्थित स्कूल और सिक्षन संस्थानों को ही खुलने के अनुमती होगी मतलब कंटेन्मेंट जोन के जो बाहर है उनको ही खुलने की अनुमती मिली है और जो कंटेन्मेंट जोन में है मों बिल जो एक रहा वह बाहर नहीं निकलेगा या फिर जिस कंटेनेट जोन में इस्कूल है वहां पर भी बच्चे नहीं जाएंगे है ठीक है तो मतलब यह दोनों को माना ही हो गया जदी कोई कंटेनमेंट जोन आता है तो सभी संस्थानों में एक आइसलेशन रूम भी बनाना होगा जहां जरुत परने पर संभावित मरीज को रखा जासके अब दोको जितने संस्थान है इंस्टिट यह पिर स्कूल है जो खुलेगा और जिसमें बच्चे की पढ़ाई की बात होगी तो वहां पर एक आइसलेशन रूम भी बनाना होगा मतलब जैदी एक कोची शूट है मानों चोटा सा दो कमरे का है चल रहा है तो उसमें एक उनको पार्टिसन करके कि बनाना होगा का इसलेशन रूम जिसमें जरौत परने पर वहां पर मरीज को रखा जा सकता है उसके बाद इसकूल कॉलेज़ों को मास्क सेनिटाइजर आधिक अभी परियाप इंजाम करना होगा मतलब जो भी स्कूल है या कॉलेज है या फिर कोछी इंस्टिट है तो जैसे इसका रियोपनी होगा एक इस तारिक से उस्कूल में या सिक्षण संस्थान में या कॉलेज में वहाँ पर सेनिटाइजर मास्क यह सब कर्यात नजाम रखना प्रएगा जैसे मौन उबच्चे से हैं घर से कि निकल घान बिना मास्क तो कि जान को इंजक्ड इसके जैसे रभी होना चाहिए हुए तो आते हैं उसको अपने अपको ति यह सब क्या है कि जो ग्रीमंतरा एक तशालाइन जारी किया गया है用 है बहुत जड़िये है जैसा हालात है जिस तरह से कोरोना ने बिल्कुल चक्का जाम कर रखा है स्पीट को ब्रेक अप कर रखा है तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम बिल्कुल साफधान रहे हम जब भी स्कूल जाएं तो वहाँ पर इन सारी बातों का हम ध्यान रखें चाहे स्टुडेंट की बात हो या फिर टीचर की बात हो सभी इस बात को ध्यान रखें कि अभी जो समय चल रहा बहुत ही बुरे दोर से बुजर रहा है तो यह था एक इन्फॉर्मिशन जो की ग्री मंतराले के तरफ से जाड़ी हुआ है और बाकी जो गाइडलाइन से इसको फॉलो करना चाहिए इसी तरह के और भी गाइडलाइन के लिए इस तरह भी और भी लेटेस्ट अपडेट के लिए इस तरह के और भी न्यूज के लिए आप मारे चैनल से जोड़े रही है जदि आप अतुल्या को पर पहली बार आए हो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब करेंगे अपने मोबाइल का नोटिफिकेशन बिलको और रखिए ताकि इस तरह का प्रेट आपको लगातार मिलता रहे और कुछ कहना चाहते पूछना चाहते ताप में कमेंट्स भी कर सकते मिलते हम एक दूसरी वीडियो में जहां पर इस तरह की और भी बा बाद ओके थेंक्यू बाबाए